कप्तान Rohit ने भारत को क्रिकेट जगत का सुल्तान बनाया। आईसीसी की नई रैंकिंग आई, सभी देशों की भारत ने दुनिया हिलाई। जी हां, भारतीय टीम ने इंग्लैंड के खिलाफ चार एक से श्रृंखला अपने नाम करके भैया यह दिखा दिया है कि यहां भी होगा वहां भी होगा, अब तो सारे जहां में होगा क्या अपना ही जलवा। गुरु, भारतीय टीम का जलवा इस वक्त हर जगह कायम है, चाहे वो टेस्ट फॉर्मेट की हम चर्चा कर लें, चाहे ओडीआई फॉर्मेट की चर्चा कर लें, चाहे डब्ल्यूटीसी पॉइंट्स टेबल पर हम नजर डाल लें या फिर टी ट्वेंटी की रैंकिंग पर नजर डाल लें। गुरु, हर जगह सिर्फ और सिर्फ एक ही सुल्तान है, वो है भारतीय टीम। तो कप्तान Rohit के कप्तानी के ऊपर खूब सवालिया निशान उठाए जाते रहे हैं, उनके बल्लेबाजी पर सवालिया निशान उठाए जाते रहे हैं, क्योंकि उनकी तुलना विराट से होती रही है। विराट के प्रशंसक भैया जब भी कप्तान Rohit की कुछ भी असफलता होती है तो खूब हो हल्ला मचाकर Rohit को आड़े हाथों लेते हैं। लेकिन गुरु, अगर हम rohit sharma के कप्तानी की बात करें, आंकड़ों की बात करें, परसेंटेज ऑफ विन की बात करें, वो बहुत ही बेहतर है। किसके मुकाबले? महेंद्र सिंह धोनी के मुकाबले, विराट कोहली के मुकाबले, सौरव गांगुली के मुकाबले। और बतौर लीडर भैया जो कठिन स्थितियां परिस्थितियां Rohit को मिली हैं वो बाकी खिलाड़ियों को नहीं मिली है। अपने कप्तानी के दौर पे दौर की बात करें उनके, तो वहां पर बुमराह काफी लंबे वक्त के लिए चोटिल रहे, शमी चोट से परेशान रहे, के एल राहुल चोट से परेशान रहे। उसके बावजूद टीम को एशिया कप जितवाना, वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचाना, फिर यहां पर डब्ल्यूटीसी के फाइनल में पिछले संस्करण के पहुंचाना और इस संस्करण में भी पहले स्थान पर लाकर रख देना, यह दिखाता है कि बतौर लीडर कप्तान Rohit ने बहुत अच्छा कार्य किया है। सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड कप का फाइनल अगर इनके नाम हो जाता तो शायद इनसे सफल कप्तान भारत में नहीं हो पाता। महेंद्र सिंह धोनी को भी ये पीछे छोड़ देते। लेकिन कुछ भी हो भैया, Rohit ने बतौर कप्तान बहुत अच्छा काम किया है और इस वक्त की जो आईसीसी की रैंकिंग आई है उसने तो सबकी दुनिया हिला रखी है। चाहे वो साउथ अफ्रीका हो, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे न्यूजीलैंड हो, चाहे पाकिस्तान हो, सब नतमस्तक हो गए हैं भारत के आगे, क्योंकि कप्तान Rohit की अगुवाई में भारतीय टीम हर फॉर्मेट की सुल्तान हो गई है। अपने इस रिपोर्ट में हम आईसीसी रैंकिंग पर नजर डालेंगे गुरु, ये देखेंगे कि टॉप टेन रैंकिंग में कौन कौन सी टीम शुमार है, हर फॉर्मेट की टॉप टेन रैंकिंग पर चर्चा करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, टॉप टेन रैंकिंग पर चर्चा करने से पहले आप सभी व्यूअर से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन की घंटी दबाना मत भूलिएगा।
आते हैं, नजर डाल लेते हैं, आपका ज्यादा समय नहीं लेते हैं भैया, देख लेते हैं पहले टेस्ट रैंकिंग, क्योंकि इस वक्त हाल फिलहाल इंग्लैंड के खिलाफ चार एक से श्रृंखला भारतीय टीम ने अपने नाम किया है। तो टेस्ट रैंकिंग की बात करें तो वहां पर भारतीय टीम पहले पायदान पर आ चुकी है। इनके कुल एक सौ बाईस रेटिंग है और जो दूसरे नंबर पे मतलब ऑस्ट्रेलिया को इन्होंने घसकाया है, ऑस्ट्रेलिया की एक सौ सत्रह रेटिंग है। इंग्लैंड तीसरे स्थान पे एक सौ ग्यारह रेटिंग के साथ, न्यूजीलैंड चौथे पे है एक सौ एक रेटिंग, पांचवें पे साउथ अफ्रीका अपने आप को स्थापित किया हुआ है निन्यानवे रेटिंग के साथ, छठे पे पाकिस्तान टीम नवासी रेटिंग है, इक्यासी रेटिंग के साथ वेस्ट इंडीज सातवें पे है, श्रीलंका आठवें पे उन्यासी रेटिंग के साथ, नौवें पे बांग्लादेश इक्यावन, तो दसवें पे जिम्बाब्वे है बत्तीस रेटिंग के साथ। वहीं आयरलैंड के ऊपर भी नजर डाल लेते हैं, क्योंकि अफगानिस्तान को हाल फिलहाल इन्होंने हराया था, जिस वजह से ये ग्यारहवें पे है और अफगानिस्तान घसक कर बारहवें पे आ चुकी है। तो ये पूरा आईसीसी टेस्ट रैंकिंग का सूरत हाल है गुरु। इसमें ऑस्ट्रेलिया को पीछे करके भारतीय टीम ने बादशाहत हासिल कर ली है, टेस्ट फॉर्मेट के भी वो सुल्तान हो गए हैं। अब बात कर लेते हैं ओडीआई टीम रैंकिंग क्या है, वहां पर क्या भारतीय टीम पहले पे है? जी हां, ओडीआई टीम रैंकिंग में भी भारतीय टीम का वर्चस्व है, वहां की भी सुल्तान भारतीय टीम ही है। कप्तान कौन है? अपने कप्तान rohit sharma है। पहले पे भारतीय टीम है एक सौ इक्कीस रेटिंग के साथ ओडीआई फॉर्मेट में, दूसरे पे ऑस्ट्रेलिया एक सौ अठारह रेटिंग के साथ, तीसरे पे साउथ अफ्रीका एक सौ दस, चौथे पे पाकिस्तान एक सौ नौ रेटिंग के साथ, पांचवें पे न्यूजीलैंड एक सौ दो रेटिंग के साथ, छठे पे इंग्लैंड छियानवे रेटिंग के साथ, सातवें पे श्रीलंका इक्यानवे रेटिंग के साथ, आठवें पे बांग्लादेश सत्तासी रेटिंग के साथ, नौवें पे अफगानिस्तान इक्यासी रेटिंग के साथ और दसवें पे वेस्ट इंडीज है इकहत्तर रेटिंग के साथ। तो भैया ये ओडीआई मेंस टीम की रैंकिंग थी जहां पर भारतीय टीम पहले स्थान पर। वहीं अगर टी ट्वेंटी रैंकिंग की बात करें तो यहां पर भी भारतीय टीम ही सर्वे सर्वा है। पहले स्थान पर भारत दो सौ छियासठ रेटिंग के साथ, दूसरे स्थान पर इंग्लैंड दो सौ छप्पन रेटिंग के साथ, तीसरे पे ऑस्ट्रेलिया दो सौ पचपन रेटिंग के साथ, चौथे पे न्यूजीलैंड दो सौ चौवन रेटिंग के साथ, पांचवें पे पाकिस्तान दो सौ उनचास रेटिंग के साथ, छठे पे साउथ अफ्रीका दो सौ उनचास रेटिंग के साथ, सातवें पे वेस्ट इंडीज दो सौ पैंतालीस रेटिंग के साथ, आठवें पे श्रीलंका दो सौ तैंतीस रेटिंग के साथ, नौवें पे बांग्लादेश दो सौ अट्ठाईस रेटिंग के साथ, तो वहीं अफगानिस्तान दसवें पे है दो सौ अठारह रेटिंग के साथ। ये तीनों फॉर्मेट की भैया आईसीसी की नई ताजा अपडेटेड रैंकिंग थी, जहां का जहां की बात करें, चर्चा करें अगर इस टेस्ट रैंकिंग, ओडीआई रैंकिंग और टी ट्वेंटी रैंकिंग की, तो आपने देख ही लिया, नजर डाल ही लिया कि भारतीय टीम ने सभी देशों की दुनिया हिला रखी है। और क्रिकेट जगत में भैया ये तो तय हो गया है कि यहां की सुल्तान क्रिकेट की भारत ही है, भारत का वर्चस्व है। आईसीसी ट्रॉफी जरूर अभी कुछ दूर दिखाई दे रहा है, लेकिन वो भी जल्द से जल्द जिस तरीके से rohit sharma ने इस टीम को लीड किया है, ये प्रतीत होता है कि वो भी झोली में डालकर ही जाएंगे। चाहे दो हज़ार चौबीस की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो या दो हज़ार पच्चीस का चैंपियंस ट्रॉफी, कुछ न कुछ भारत की झोली में आएगा ही जरूर। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि भैया ये जो भारतीय टीम का वर्चस्व कप्तान rohit sharma के कप्तानी में दिख रहा है, आप कितने प्रसन्न हैं, Rohit की कप्तानी से कितने प्रभावित हैं। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।